नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आप सभी का MAHARSHI STUDY में। तो चलिए आज के इस क्वेश्चन को बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर लेते हैं।
करते हैं यहाँ पर प्रश्न
प्रश्नावली 5.7 का क्वेश्चन नंबर 7 दिया है कि e की पावर में six x into cos three x, ठीक है, इसका भी हमें द्वितीय कोटि का अवकलज ज्ञात करना है, मतलब कि इसका हमें दो बार Avkalan करना है। तो देखिए इसको सबसे पहले हम मान लेते हैं y बराबर, तो लिख लेंगे कि माना y बराबर e की पावर में six x into cos three x, ठीक है। अब हम इसको लिखेंगे कि x के सापेक्ष Avkalan करने पर, तो चलिए लिख लेते हैं। तो अब देखिए y का हम लिखेंगे dy और x के सापेक्ष हो रहा है तो अपान में लिखेंगे dx और बराबर में लिखेंगे d अपान में dx। उसके बाद से इस क्वेश्चन को यहाँ पर उतार देंगे कि e की पावर में six x into cos three x, ठीक है। अब इसका हम Avkalan करेंगे तो देखिए e की पावर में six x into cos three x, इन दोनों के बीच में गुणे का संबंध है, तो इसके लिए इस फॉर्मूले का यूज करेंगे d अपान में d x u into v बराबर u d अपान में d x v plus v d अपान में डी एक्स और ये u, ठीक है, इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। तो देखिए इसमें u बराबर क्या मानेंगे, u बराबर मानेंगे e की पावर में सिक्स एक्स और v बराबर मानेंगे cos थ्री एक्स, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं। तो पहले दिया है u, तो लिखेंगे u का मान e की पावर में सिक्स एक्स, फिर दिया d अपान में dx और v cos थ्री एक्स, फिर दिया है प्लस, उसके बाद से v तो cos three x d अपान में डी एक्स और e की पावर में सिक्स एक्स, ठीक है। अब देखिए आगे कर लेते हैं इसको। अब इसका हम Avkalan करेंगे तो e की पावर में सिक्स एक्स पहले लिख देंगे। अब इसका Avkalan देखिए, यहाँ पर मान लीजिए दिया है कॉस एक्स, तो हमारा फॉर्मूला होता है कि d अपान में डी एक्स और कॉस एक्स बराबर माइनस साइन एक्स, ठीक है। तो इसको लिखेंगे माइनस साइन और एक्स के स्थान पर थ्री एक्स दिया तो लिख देंगे थ्री एक्स। अब देखिए केवल थ्री एक्स का Avkalan करेंगे तो केवल थ्री एक्स का Avkalan हमारा तीन को तो पहले हम उतार लेते हैं, तीन का तीन हो जाएगा और एक्स का Avkalan होता है एक, तो तीन गुणे एक मतलब ये तीन ही रह जाएगा, प्लस में कॉस थ्री एक्स और ये हो जाएगा e की पावर में सिक्स एक्स, ठीक है, क्योंकि e की पावर में हमारा फॉर्मूला होता है कि d अपन डी एक्स और e की पावर में x बराबर में e की पावर में x सेम ही रह जाता है। तो यहाँ पर क्या दिया है, पहले e की पावर में x का तो हमारा हो जाएगा इतना, e की पावर में सिक्स एक्स, अब केवल हम सिक्स एक्स का Avkalan करेंगे तो सिक्स एक्स में सिक्स अचर पद है तो सिक्स को इधर लिख लेंगे, और यक्स का जो हमारा Avkalan होगा एक, तो छः गुणे एक मतलब कि ये छः ही रह जाएगा। अब आगे देखिए, ये माइनस है तो माइनस इस थ्री को हम पहले लिख लेंगे, अचर पद है तो थ्री, उसके बाद से ये ई की पावर में सिक्स एक्स और ये साइन थ्री एक्स, ठीक है, ये माइनस यहाँ पर आ गया है। अब उसके बाद से ये प्लस है तो प्लस इसको लिखेंगे सिक्स और ई की पावर में सिक्स एक्स और ये कॉस थ्री एक्स, ठीक है। अब इसमें देखिए कॉमन क्या क्या हो रहा है, ई की पावर में सिक्स एक्स को हम केवल कॉमन कर ले रहे हैं, डी वाई अपान में डी एक्स बराबर में ई की पावर में सिक्स एक्स, ये कॉमन हो जाएगा, तो हमारा बचेगा क्या, माइनस में थ्री साइन थ्री एक्स और प्लस में सिक्स कॉस थ्री एक्स, ठीक है। अब देखिए इसमें से हम थ्री को भी कॉमन कर सकते हैं, लेकिन हमने केवल इसी को ही कॉमन किया, उसके बाद से इसका हम Avkalan कर देंगे आसानी से। अब देखिए, अब ये हमारा एक बार तो इसका Avkalan हो गया, चलिए इसका हम दोबारा Avkalan कर लेते हैं। तो देखिए पहली बार जब हम Avkalan किए हैं तो इतना हमारा मान आ गया है। अब हम लिखेंगे पुनः एक्स के सापेक्ष Avkalan करने पर। तो अब देखिए, अब डी वाई अपान में डी एक्स है तो इसको लिखेंगे डी टू वाई और अपान में डी एक्स स्क्वायर, ठीक है, और इसको लिखेंगे डी अपान में डी एक्स ई की पावर में सिक्स एक्स, और फिर इसको उतार देंगे तो माइनस में थ्री साइन थ्री एक्स और प्लस में सिक्स कॉस थ्री एक्स, ठीक है। अब देखिए इसको हम चेंज भी कर सकते हैं, ये माइनस वाला है तो यहाँ पर और ये इसको हम यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन ऐसे भी हमको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा आंसर। तो चलिए आगे कर लेते हैं इसको। अब देखिए ई के पावर में सिक्स एक्स और इस ब्रैकेट के बीच में गुणे का संबंध है, तो इसके लिए भी हम इसी फार्मूले का यूज करेंगे। डी अपान में d x u into v बराबर में यू डी अपान में डी एक्स और ये v plus v d अपान में डी एक्स और ये यू, इसी फार्मूले का यूज करेंगे हम यहाँ पर भी। तो चलिए कर देते हैं इसको। तो पहले फार्मूले के हिसाब से u बराबर ये और v बराबर इस ब्रैकेट को मानेंगे। तो देखिए ये हो जाएगा e की पावर में सिक्स एक्स, फिर d अपान में डी एक्स और इस ब्रैकेट को उतार देंगे तो माइनस में थ्री साइन थ्री एक्स और प्लस में सिक्स कॉस थ्री एक्स, और फिर लिखेंगे प्लस माइनस में थ्री साइन थ्री एक्स और प्लस में सिक्स कॉस थ्री एक्स और फिर लिखेंगे डी अपान में डी एक्स और दिया है यू, तो यू बराबर हम ई की पावर में सिक्स एक्स लिखेंगे। ठीक है, अब देखिए आगे कर लेते हैं इसको। अब हम इसका करेंगे ई की पावर में सिक्स एक्स को पहले उतार लेंगे। अब हम इस ब्रैकेट के Avkalan करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स, ये दिया है minus three sine three x, तो इसका हम माइनस थ्री को तो पहले हम बाहर ले लेंगे, ब्रैकेट लगा ले रहे हैं, माइनस थ्री को बाहर ले लिए, फिर इसका साइन थ्री एक्स का Avkalan हो जाएगा कॉस थ्री एक्स। ठीक है, अब केवल थ्री एक्स का Avkalan हो जाएगा थ्री, क्योंकि एक्स का हो जाएगा एक और तीन एक अचर पद है तो यहाँ पर लिख दिए हैं। फिर प्लस, फिर इसको सिक्स को बाहर ले लेंगे और इसका हमारा Avkalan हो जाएगा माइनस में साइन थ्री एक्स और थ्री एक्स का Avkalan हमारा हो जाएगा केवल थ्री। अब ये ब्रैकेट बंद, अब ये प्लस है तो ये प्लस, फिर इसको उतार देंगे। अब ये देखिए ये माइनस है और ये प्लस है तो यहाँ पर माइनस कर दे रहे हैं इसको, ये हमारा हो जाएगा minus three sine three x plus में सिक्स कॉस थ्री एक्स। ठीक है, अब यहाँ पर ये देखिए ई की पावर में सिक्स एक्स, तो ये हो जाएगा गुणे में ई की पावर में सिक्स एक्स। ठीक है, और फिर केवल सिक्स के एक्स का जो Avkalan होगा वो हो जाएगा सिक्स। अब ये इसको लिख लेंगे ई की पावर में सिक्स एक्स और ये हो जाएगा तीन गुणे तीन, तो ये हो जाएगा माइनस नौ कॉस थ्री एक्स प्लस में छः गुणे तीन और यहाँ पर भी माइनस है तो लिखेंगे माइनस छः अठारह, अठारह साइन थ्री एक्स और उसके बाद से ये माइनस, फिर इसको देखिए ये हो जाएगा थ्री साइन थ्री एक्स और प्लस में छः गुणे छः ये हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस छत्तीस उसके बाद से कॉस थ्री एक्स। अब क्या बचा, ई की पावर में एक्स बचा, तो e की पावर में सिक्स एक्स, ठीक है, इतना बचा। अब इसमें से देखिए e की पावर एक्स इसमें भी है और e की पावर एक्स इसमें भी है, तो इसको कॉमन कर लेते हैं। तो लिखेंगे e की पावर में सिक्स एक्स, ये कॉमन हो जाएगा। तो अब बचा क्या, माइनस में नाइन कॉस थ्री एक्स और ये माइनस में एटीन साइन थ्री एक्स, फिर ये माइनस में थ्री साइन थ्री एक्स और प्लस में thirty six cos three x, ये हमारे पास ये तो कॉमन हो गया है। अब इसमें देखिए जोड़ घटा लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये e की पावर में सिक्स एक्स इस ब्रैकेट के साथ में गुणा कर रहा है, तो यहाँ पर भी हम ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर भी हम ब्रैकेट लगाएंगे और सिक्स एक्स का हम इसमें गुणा करेंगे, ये सिक्स का हम इसके साथ गुणा करें तो इसके साथ भी हम गुणा करेंगे, तो ये छः छः छत्तीस हो गया और फिर छः अट्ठारह, यहाँ पर हम इसको अट्ठारह लिखेंगे, ये हमारा अट्ठारह और ये भी हमारा हो जाएगा अट्ठारह, ठीक है। अब देखिए अब इसको हम कर लेते हैं आगे, e की पावर में सिक्स एक्स, तो ये हो जाएगा, ये दिया है नौ कॉस थ्री एक्स और इसमें से ये माइनस में है और ये प्लस में है, तो जब घटाएंगे तो ये हो जाएगा क्या, छत्तीस माइनस नौ तो हो जाएगा सत्ताईस, twenty seven cos three x. अब उसके बाद से ये दोनों अठारह अठारह छत्तीस, तो माइनस में छत्तीस साइन थ्री एक्स। अब इसमें से देखिए कॉमन ले ले रहे हैं, तो इसमें से हम नाइन कॉमन ले लेंगे, नाइन ई की पावर में सिक्स एक्स और नौ तिया सत्ताईस कॉस थ्री एक्स माइनस में नौ चौका छत्तीस, तो फोर साइन थ्री एक्स, ये हमारा हो जाएगा आंसर। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। चैनल पे आप अगर नए हैं subscribe जरूर करिएगा।